दोस्तों, आज के इस वीडियो में St Andrews PG College Gorakhpur के सत्र 2022-23 में होने वाले एंट्रेंस एग्जाम के पैटर्न और सिलेबस के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो के अंत तक आप जान जाएंगे कि St Andrews PG College में होने वाले एंट्रेंस एग्जाम का पैटर्न और सिलेबस कैसा रहने वाला है। तो आइए बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, चलिए सबसे पहले जान लेते हैं St Andrews PG College में होने वाले एंट्रेंस एग्जाम का पैटर्न कैसा होने वाला है। अगर बात करें अंडर ग्रेजुएट के कोर्स की, तो अंडर ग्रेजुएट के कोर्स के एंट्रेंस एग्जाम में एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस। और इसके साथ ही साथ जो एग्ज़ाम का ड्यूरेशन होता है वो दो घंटे का होता है। और दोस्तों, मैं आप सबको बता दूं, यहाँ पे कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। वहीं अगर बात करें पोस्ट ग्रेजुएट के कोर्स के एंट्रेंस एग्ज़ाम के पैटर्न की, तो इसमें भी सभी क्वेश्चंस एमसीक्यू टाइप के ही पूछे जाते हैं। और पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स के लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम का जो ड्यूरेशन है वो है एक घंटे का। और इसके साथ ही साथ पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स के एंट्रेंस एग्ज़ाम में भी कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। अब आइए एंट्रेंस एग्ज़ाम के सिलेबस को देखते हैं। तो दोस्तों, अगर बात करें अंडर ग्रेजुएट कोर्स के अंतर्गत बीए के एंट्रेंस एग्ज़ाम के सिलेबस की, तो बैचलर ऑफ आर्ट्स के एंट्रेंस एग्ज़ाम में आपका क्वेश्चन पेपर तीन पार्ट में डिवाइडेड होगा। पहले पार्ट में आपसे रीजनिंग, जनरल नॉलेज या फिर करंट अफेयर से 40 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और क्वेश्चन पेपर के पार्ट टू में इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज से 40 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और इसके साथ ही साथ क्वेश्चन पेपर के पार्ट थ्री में आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड जैसे कि history, geography, civics, economics, education और साइकोलॉजी से कुल डेढ़ सौ क्वेश्चंस यहाँ पे आपसे पूछे जाएंगे, जिसमें से आपको मात्र 80 क्वेश्चंस के आंसर ही देने हैं। वहीं बीएससी बायोलॉजी के एंट्रेंस एग्जाम में फिजिक्स से 40 क्वेश्चंस, केमिस्ट्री से 40, बायोलॉजी से 40 और इंग्लिश लैंग्वेज से 40 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। वहीं बीएससी मैथमेटिक्स कोर्स के एंट्रेंस एग्जाम में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स और इंग्लिश लैंग्वेज से 40-40 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इसके साथ ही साथ बीकॉम यानी कि बैचलर ऑफ कॉमर्स के एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चन पेपर दो पार्ट में डिवाइडेड होगा। पहले पार्ट में इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज के 40 क्वेश्चंस और क्वेश्चन पेपर के पार्ट टू में कॉमर्स सब्जेक्ट्स यानी कि आपने जो इंटरमीडिएट में कॉमर्स से रिलेटेड जो कुछ भी पढ़ा है उससे रिलेटेड यहाँ पे 120 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो दोस्तों, I hope St Andrews PG College के अंडर ग्रेजुएट कोर्स के लिए आपने एंट्रेंस एग्जाम के पैटर्न और सिलेबस को अच्छे से समझ लिया होगा। अब आइए बात करते हैं एलएलबी कोर्स के एंट्रेंस एग्जाम के सिलेबस के बारे में। दोस्तों, एलएलबी कोर्स के एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चन पेपर तीन पार्ट में डिवाइडेड होता है। पहले पार्ट में आपसे रीजनिंग के साथ साथ जीके और करंट अफेयर से कुल 40 क्वेश्चंस, क्वेश्चन पेपर के पार्ट टू में आपसे इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज से 40 क्वेश्चंस और इसके साथ ही साथ आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड कुल 80 क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे जाते हैं।
अब आइए बात करते हैं पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स के एंट्रेंस एग्जाम के सिलेबस के बारे में। अगर बात करें एमए और एमएससी कोर्स के एंट्रेंस एग्जाम के सिलेबस की, तो मैं आपको बता दूं सेंट Andrews PG कॉलेज में एमए और एमएससी के एंट्रेंस एग्जाम में आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड कुल 80 क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे जाते हैं, जिन्हें आपको एक घंटे में करना होता है। और जैसा कि मैंने बताया कि यहाँ पे किसी भी कोर्स के एंट्रेंस एग्जाम में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, तो अगर आप चाहें तो पूरे क्वेश्चंस कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में अभी तक आपने जाना कि St Andrews PG College Gorakhpur के एंट्रेंस एग्ज़ाम का पैटर्न और सिलेबस कैसा रहता है। आई होप आपको ये सभी पॉइंट्स अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई सवाल है आपके मन में तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मैं मिलता हूं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।